नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Aushadhi and health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कच्चे प्याज खाने से क्या क्या फायदे होते हैं। दोस्तों, कच्चे प्याज खाने से बहुत ही गजब के फायदे हो गए, जिसके बारे में आज हम आपको पूरी जानकारी देंगे। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, तभी आपको प्याज के खाने से होने वाले फायदे के बारे में अच्छे से जानकारी मिलेगी। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि आपको इस चैनल पर रोजाना दवा, gharelu nuskhe और हेल्थ टिप्स संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। दोस्तों, प्याज सेहत और खूबसूरती का खजाना होता है, क्योंकि प्याज में एंटी एलर्जिक, एंटीऑक्सीडेंट गुण होता है। प्याज में भरपूर मात्रा में vitamin A, vitamin B six, vitamin B complex, iron, potassium, phosphorus भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों, आइए जान लेते हैं प्याज खाने से क्या-क्या फायदे होते हैं। कच्चे प्याज के इस्तेमाल से बाल लंबे होते हैं, काले होते हैं और मजबूत होते हैं और सुंदर होते हैं। कच्चे प्याज के इस्तेमाल से ब्लड शुगर भी नियंत्रित रहता है। शुगर के मरीजों को रोजाना एक कच्चा प्याज जरूर खाना चाहिए। प्याज में कई ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से भी हमारी रक्षा करते हैं। कच्चा प्याज खाने से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और हमारा शरीर जो है रोगों से बचा रहता है। प्याज में मौजूद विटामिन सी और कैल्शियम ओरल हेल्थ के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। कच्चा प्याज खाने से शरीर में खून की कमी दूर होती है। जो लोग पर डे कच्चा प्याज खाते हैं उनके शरीर में जो है खून की वृद्धि होती है। प्याज के रस को शहद के साथ मिलाकर पीने से पेट के अंदर के कीड़े मर जाते हैं। प्याज का काढ़ा बनाकर पीने से पेशाब की जलन दूर होती है। प्याज का रस शहद के साथ मिलाकर आंखों में काजल की तरह लगाने से मोतियाबिंद में आराम मिलता है। कच्चा प्याज खाने से अनियमित मासिक धर्म ठीक होता है। घाव में प्याज का रस लगाने से घाव जो है बहुत ही जल्दी सूख जाता है। अगर आपको कहीं घाव लगा हो तो आप घाव में कच्चे प्याज का रस लगाइए, आपका घाव जो है बहुत जल्दी सूख जाएगा, क्योंकि इसमें एंटीबायोटिक भी गुण पाए जाते हैं। शहद में प्याज का रस समान मात्रा में मिलाकर दो चम्मच रोजाना सेवन करें सुबह और शाम, आपके रक्त में जो है कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित रहेगा। अगर दोस्तों आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें, तभी आपको हमारे सभी न्यू दवा और नुस्खे संबंधित वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा।